हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का pharmamedicine यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। हम इस चैनल पर किसी भी तरीके का ठीक होने या उससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट की जानकारी देते हैं। हम किसी प्रोडक्ट की गारंटी नहीं लेते हैं। प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर लें। धन्यवाद।
Hello friends, welcome to pharma medicine channel. Pharma medicine channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे DermaBest K5 PLUSE cream के बारे में। जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं, ये dermatitis, skin inflammation, fungal infection ऐसी चीज़ों में काफ़ी कारगर है। अगर हम बात करें इस Cream के बारे में तो आप देख सकते हैं, दांत, खाज, फोड़ा फुंसी, एक्जिमा, गुप्तांगों की खुजली व त्वचा के विभिन्न समस्याओं में असरकारक है ये। और अगर हम बात करें इसको बनाने वाली कंपनी के बारे में तो दोस्तों ये quality Bestochem pharmaceuticals private limited द्वारा बनाया गया है। अगर हम बात करें इसके सॉल्ट्स के बारे में तो दोस्तों इसके अंदर clobetasol propionate, gentamicin sulphate, tolnaftate, leucohydroxychloroquine and clotrimazole cream, ये कई साल्टों से मिलकर बनाया गया है और ये 15 ग्राम की पैकेजिंग में आती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों इसके सॉल्ट्स में क्या-क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों clobetasol प्रोपोनाइट्स अक्सर आप जानते हैं, तो पहले हम इस लोग कोई भी रिव्यू करते हैं वो clobetasol प्रोपोनाइट से रिव्यू करते हैं। आज हम जो रिव्यू करेंगे वो करेंगे क्लोट्रीमाजोल से। दोस्तों क्लोट्रीमाजोल एक एंटी फंगल एंटीबैक्टीरियल सॉल्ट है, जिसको लगाने के बाद जितने भी dermatitis, skin inflammation, फंगस जैसी प्रॉब्लम्स जो होती है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। लोड्रोहाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो है ये भी एक तरीके का एंटी फंगल एंटीबायोटिक सॉल्ट है। और तो जेंटामाइसिन, जेंटामाइसिन तो आप लोग जानते ही हैं। जेंटामाइसिन जो सॉल्ट होता है वो स्किन पर होने वाले इन्फ्लामेशन या dermatitis या पिंपल्स वगैरह जो होते हैं उसको ठीक करने में इसका जो है काफ़ी ज़्यादा असरदार रहता है। अब दोस्तों हम बात करते हैं clobetasol प्रोपनाइट। दोस्तों clobetasol प्रोपनाइट जैसे आपके स्किन पर dermatitis के निशान, skin inflammation का निशान, fungus infection ठीक होने के बाद जो ब्लैक स्पॉट्स छोटे-छोटे रह जाते हैं, उस ब्लैक स्पॉट्स को हटाने के लिए कंपनी ने इसमें clobetasol प्रोपोनाइट जैसे सॉल्ट का इस्तेमाल किया है। अब हम देखते हैं दोस्तों इसके अंदर ये इंग्रेडिएंट्स किस किस मात्रा में दिया गया है। दोस्तों clobetasol propionate zero point zero five percent है इसके अंदर, जेंटामाइसिन 0.10% है, टोलनाफेड इसके अंदर 1.0% है, लोडोहाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो है इसमें 1% है, क्लोट्रीमाजोल अगर बात करें तो वो भी दोस्तों 1% इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों हम बात करें इसको लगाने का। दोस्तों जहां भी आपके इस dermatitis, skin inflammation, फंगस वगैरह की आपको शिकायत लगती है, आप उस जगह पर इस Cream को जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। इस Cream को आप दो टाइम यूज़ करें, सुबह और शाम। दोस्तों खास बात अगर मैं आपको बताऊं तो ये है कि आप जब भी इस Cream का इस्तेमाल करें तो किसी प्रकार का साबुन का आप इस्तेमाल ना करें, एंटीबैक्टीरियल या एंटी फंगल साबुन का ही इस्तेमाल करें। I hope कि दोस्तों वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching, love you all. जय हिंद, जय भारत।